सेवनटीन देखो। चलिए देखते हैं। Limit x tends to zero इसको हम लोग वही उसी तरह से साइन टू एक्स बाई में कॉस टू एक्स लिख सकते हैं और माइनस में साइन टू एक्स और बाई में है आपका एक्स का क्यूब। या एलसीएम ले लिया जाए या पहले कॉमन कर लेते हैं। Limit x tends to zero sine two x को कॉमन करो, यहाँ बचेगा आपका one by cos two x और माइनस वन बाई में है आपका एक्स का क्यूब। चलिए आगे स्टेप में देखते हैं, अंदर एलसीएम लेंगे, limit x tends to zero sine two x, यहाँ एलसीएम लोगे कॉस टू एक्स तो हो जाएगा आपका one minus cos two x और नीचे में आपका एक्स क्यूब, यही ना। चलिए अब ये पलट जाएगा, ये जाके इसे इंटू कर जाएगा, तो limit x tends to zero sine two x into one minus cos two x का फॉर्मूला लगा देते हैं, टू साइन स्क्वायर एक्स हो जाता है। अच्छा नीचे है आपका कॉस टू एक्स और फिर इंटू में एक्स क्यूब, ठीक है। तो एक्स को डिस्ट्रीब्यूट करना होगा या टू कांस्टेंट को बाहर निकाल दो, limit x tends to zero, यहाँ पे ले लेते हैं साइन टू एक्स और इसके बटा में एक एक्स ले लेते हैं, फिर साइन स्क्वायर एक्स और फिर इसके बटा में यहाँ एक्स स्क्वायर ले लेते हैं और फिर नीचे आपका देख रहा है ना एक्स और x x square x cube हो जाएगा और नीचे आपका कॉस टू एक्स को अलग रखते हैं। अब सब में अलग अलग लिमिट लगाएंगे तो हो जाएगा two limit x tends to zero sine two x by में एक्स है तो इसमें दो से भाग दो से गुना करना होगा ताकि इसका वैल्यू वन हो जाए, एंगल के इक्वल हो जाए ऊपर नीचे, फिर into limit x tends to zero sine x by x का होल स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा नीचे फिर अलग लिमिट लगाएंगे, limit x tends to zero cos two x, ठीक है। चलिए अब देखो इसका वैल्यू तो वन हो जाएगा तो बच जाएगा टू इंटू टू फोर, इसका वन हो जाएगा ना, या फिर अभी लिख देते हैं ऐसे two into one into two और फिर इंटू इसका भी वैल्यू वन, वन का स्क्वायर और नीचे भी वैल्यू वन ही आ जाएगा, क्योंकि आप कॉस टू इंटू जीरो रखोगे तो कॉस जीरो वन होता है ना, यानी कि ऊपर फोर हो जाएगा और नीचे वन हो जाएगा, यानी फोर बाई वन यानी कि फोर यहाँ से इसका आंसर आ जाएगा। समझ गए। Question number.